जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर यहाँ पर मतीराम जी से संबंधित। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है मतीराम जी से संबंधित। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, सेल्फ study क्लासेस ऐप भी डाउनलोड करना है। सेल्फ study क्लासेस ऐप आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, जहाँ पर आपको हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज बहुत ही कम दामों में और ऑफर चल रहा है अभी। तो अपनी परीक्षा की तैयारी के लिए हिन्दी साहित्य संबंधित जो भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिन्दी साहित्य पूछा जाता है, तो उसमें self study classes app download करना है प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं सेल्फ study क्लासेस के द्वारा। तो आज का अपना यहाँ पर मतीराम जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन है, मतीराम किस काव्यधारा की कवि थे? भक्तिकाल, रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध या फिर रीतिमुक्त? मतीराम किस काव्यधारा की कवि थे ये पूछा है, तो आपका सही आंसर विकल्प नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है, यानी कि रीतिबद्ध आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, मतीराम किसके दरबार में रहते थे? ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो भाव से हाड़ा या स्वरूप से बुंदेला, कुमायूं नरेश ज्ञानचंद्र और उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी आपका यहाँ पर सही आंसर, इन सभी के दरबार में रहते थे मतीराम, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है, किस सतसई के आधार पर मतीराम ने सतसई की रचना की? राम सतसई के आधार पर या भावविलास, बिहारी सतसई या ज्ञान समुद्र? तो यहाँ पर किस सतसई के आधार पर मतीराम ने सतसई की रचना की? तो बिहारी सतसई के आधार पर, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। मतीराम किस शासक के आश्रय में सतसई की रचना की, ये बताना है आपके लिए। तो क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर चार है कि मतीराम किस शासक के आश्रय में सतसई की रचना की, तो आपका राइट आंसर है भाव से हाड़ा, आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है कि मतीराम किस किस बादशाह के आश्रय में भी रहे, तो बताइए। अब पूछा है बादशाह है, तो मतीराम किस बादशाह के आश्रय में भी रहे, तो आपका सही आंसर होगा जहांगीर, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही, जहांगीर आपका सही आंसर है। मतीराम ने सतसई की रचना कब की? क्वेश्चन नंबर छः है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है मतीराम ने सतसई की रचना कब की, तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है सोलह सौ इक्यासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है यहाँ पर, किस रीतिबद्ध कवि को अलंकार निरूपण आचार्य कहा जाता है? तो किस रीतिबद्ध कवि को अलंकार निरूपण आचार्य कहा जाता है? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका सही आंसर है मतीराम, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। इनको अलंकार निरूपण आचार्य कहा जाता है मतीराम जी को। और यहाँ पर पूछा है किस शासक की आज्ञा से मतीराम ने फूल मंजरी की रचना की, ये बताना है किस शासक की आज्ञा से मतीराम ने फूल मंजरी की रचना की, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और जहांगीर, जहांगीर की आज्ञा से मतीराम जी ने कौन सी रचना की, कौन सी रचना की, तो वह है फूल मंजरी। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर नौ पूछा गया है कि मतीराम की फूल मंजरी में कितने दोहे हैं? चालीस दोहे, साठ दोहे, पचास दोहे, सत्तर दोहे। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर होगा इन्होंने इनकी जो फूल मंजरी रचना है मतिराम की, इसमें साठ दोहे हैं, तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। मतिराम ने ललित ललाम काव्य ग्रंथ की रचना किस शासक के आश्रय में की? मतिराम ने ललित ललाम काव्य ग्रंथ की रचना किस शासक के आश्रय में की? तो आपका सही आंसर है भाव से हाड़ा आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मतिराम ने ललित ललाम की रचना कब की? सोलह सौ उनसठ में या फिर सोलह सौ पचपन, सोलह सौ चौंसठ, सोलह सौ इक्यासी। तो ललित ललाम जी ने मतिराम, जो मतिराम जी की रचना है ललित ललाम, इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है ललित ललाम, और इसकी जो रचना की थी वह की थी सोलह सौ चौंसठ में। तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह पूछा है मतिराम का यह ग्रंथ साठ छंदों में रचित एक प्रशस्ति ग्रंथ है, तो कौन सा वह ग्रंथ है बताना है आपके लिए। कौन सा वह ग्रंथ है मतिराम जी का जो साठ छंदों में रचित एक प्रशस्ति ग्रंथ है? तो वह ललित ललाम माना जाता है। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर तेरह, मतिराम ने अलंकार पंचाशिका ग्रंथ की रचना किस शासक के, के आश्रय में की? तो क्वेश्चन नंबर सोलह सॉरी तेरह है और तेरह का राइट आंसर है कुमायूं नरेश ज्ञानचंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह है मतिराम ने वृत्त कौमुदी की रचना किस शासक के आश्रय में की? वृत्त कौमुदी की रचना बताना है मतिराम ने की थी वृत्त कौमुदी की रचना और किस शासक के आश्रय में की? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि स्वरूप से है बुंदेला, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है मतिराम की कीर्ति की कीर्ति का आधार है, आधार स्तंभ क्या है? मतिराम की कीर्ति का आधार स्तंभ क्या है? ललित ललाम है, वृत्त कौमुदी है, रसराज है, फूलमंजरी है। तो आपका सही आंसर है रसराज, विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। मतिराम की किस रचना को छंदशास्त्र एवं छंदसार भी कहा जाता है? तो वह रचना कौन सी है? क्वेश्चन नंबर सोलह है और सोलह का राइट आंसर है मतिराम की किस रचना को छंदशास्त्र एवं छंदसार कहा जाता है? तो वृत्त कौमुदी आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। मतिराम ने अलंकार पंचाशिका की रचना कब की, ये बताना है। अलंकार पंचाशिका की रचना किसने की? मतिराम ने, तो कब की ये पूछा है, तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का विकल्प नंबर सी सोलह सौ नब्बे ईस्वी में, सोलह सौ नब्बे ईस्वी राइट आंसर है। मतिराम ने वृत्त कौमुदी की रचना कब की ये बताना है। अभी पूछा था कि अलंकार पंचाशिका की रचना कब की, तो सोलह सौ नब्बे में। वृत्त कौमुदी की रचना मतिराम ने कब की, तो सोलह सत्रह सौ एक ईस्वी में इन्होंने इसकी रचना की थी वृत्त कौमुदी की। किसने? मतिराम ने। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछा है मतिराम ने रसराज की रचना कब की? सत्रह सौ एक, सोलह सौ नब्बे, सोलह सौ तिरसठ, सोलह सौ इक्यासी। मतिराम ने रसराज की रचना कब की? तो सोलह सौ तिरसठ ईस्वी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बीस पूछा है कि राबर रूप की रीति अनूप नव नव लागत ज्यों ज्यों निहारिये। पंक्ति की रचयिता, पंक्ति के रचयिता हैं पद्माकर हैं, मतीराम है, सेनापति हैं, केशवदास हैं। तो इस पंक्ति के जो रचयिता माने जाते हैं वह मतीराम माने जाते हैं। विकल्प नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 पूछा है, तैने नैन मेरे मन के खिलौना पंक्ति किसकी है? तेने नैन मेरे मन के खिलौना पंक्ति है पद्माकर, मतीराम, सेनापति, केशवदास। तो आपका राइट आंसर है सेनापति, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है अपना 22 की, कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगन चारु गोराई, पंक्ति के रचयिता कौन है? पद्माकर है, मतीराम है, सेनापति है, केशवदास है। तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर है मतीराम, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 23, इनमें से कौन सी पंक्ति मतीराम की नहीं है? तो देखिए नहीं पूछा है आपसे, ध्यान रखिए नहीं पूछा है तो आपका 23 का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी की बनन में बागन में और बगरियो बसंत है, ये पंक्ति नहीं है किसकी? मतीराम की, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर राइट आंसर है। किसने लिखा है कि मतीराम की वीरता का वर्णन वीरता का केवल दस्तूर निभाता है? ये बताना है किसने लिखा है। तो क्वेश्चन नंबर 24 है और 24 का सही आंसर है किसने लिखा है कि मतीराम की वीरता का वर्णन वीरता का केवल दस्तूर निभाता है, तो डॉक्टर बच्चन सिंह ने यह लिखा है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। मतीराम का जीवन काल बताना है, जीवन काल है मतीराम का जीवन काल क्या है? क्वेश्चन नंबर 25 है, महत्वपूर्ण है और आपका राइट आंसर है मतीराम जी का जो जीवन काल है वह क्या है? तो राइट आंसर है आपका 1603 से सोलह सौ तिरानवे ईस्वी आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। Self study classes app download करिए आप प्ले स्टोर से, जहाँ पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है और यहाँ पर आपके लिए हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी चल रही है सेल्फ study क्लासेस ऐप में बहुत ही कम दामों में। तो self study classes app download कर लिए प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी को मजबूत बनाएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।